हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि realme c30 phone में आप लोग heating problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक realme c30 phone है, उसमें आप लोगों को बहुत heating problem दिख रहा है, जब भी आप लोग एप्लीकेशन को चला रहे हो या नॉर्मली अपने फ़ोन को यूज़ कर रहे हो तो आपका फ़ोन जो है बहुत हीट हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो heating problem को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले जो है आप लोगों को बैकग्राउंड में से एप्लीकेशन को क्लियर कर देना है। अगर आपके फ़ोन में जो है बैकग्राउंड में ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन रन हो रहे हैं जैसे कि games, videos, YouTube, Facebook, website वगैरह, तो इन सबको यहाँ पर से आप लोगों को क्लियर कर देना है, क्योंकि यहाँ पर बैकग्राउंड में एप्लीकेशन रन होने से भी आपका फ़ोन जो है वो हीट होता रहेगा। तो यहाँ पर से आप लोगों को क्लियर कर देना है। क्लियर करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर एक क्लियर ऑल का ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आपका जो एप्लीकेशन है वो क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने क्लियर ऑल पे क्लिक कर दिया और एप्लीकेशन जो है वो क्लियर हो गया है। क्लियर होने के बाद आपका जो heating problem है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की तरफ एक जीमेल का प्रोफाइल देखने को मिल जाएगा। तो इस जीमेल के जीमेल के प्रोफाइल पे जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ देख सकते हैं एक सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेकेंड वाला ऑप्शन देख सकते हैं गाइस, नेटवर्क प्रेफरेंसेस लिखा हुआ है, तो इस पर जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं तीन ऑप्शन आए हैं। तो यहाँ पर से जो सेकंड वाला ऑप्शन है गाइस, ऑटो अपडेट ऐप्स लिखा हुआ है, तो आप लोगों को जो है इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर फिर से तीन ऑप्शन आएंगे गाइस, और यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में जो है ऊपर के इन दो ऑप्शन पे सेट है, जैसे कि ओवर एनी नेटवर्क्स और ओवर वाईफाई ओनली पे, तो यहाँ पर क्या होगा कि जब भी आपके फ़ोन में डाटा ऑन होगा या आपका फ़ोन जो है वाईफाई से कनेक्ट होगा तो ऑटोमेटिकली जो है बैकग्राउंड में एप्लीकेशन अपडेट होता रहेगा, तब भी जो है आप लोगों को heating problem देखने को मिल जाएगा। तो इसको यहाँ पर से ऑफ करने के लिए एकदम लास्ट वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं guys, don't auto update apps लिखा हुआ है, तो इस पर क्लिक कर दीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए। ओके पे क्लिक करते ही ऑप्शन जो है ऑफ हो गया है। अभी जो है हमारे फ़ोन के बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होंगे और आपका जो heating problem है वो भी सॉल्व हो जाएगा।
उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को ऊपर से स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं गाइस बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि वाईफाई, मोबाइल डाटा, उसके बाद ब्लूटूथ, उसके बाद हॉटस्पॉट, नियर बाय शेयर। तो ये सब अगर आप आपके फ़ोन में ऑन है तब भी जो है आप लोगों को heating problem देखने को मिल जाएगा। तो इन सबको आप लोगों को चेक करना है गाइस, अगर आपके फ़ोन में ये सब ऑप्शन ऑन है तो इन सबको यहाँ पर से ऑफ़ कर दीजिए अगर आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो। ऑफ़ करने के बाद आपका जो heating problem है वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो गाइस, उसके बाद अपने फ़ोन को क्लीन करते रहना है। क्लीन करने से भी आपका जो heating problem है वो सॉल्व हो जाएगा। तो क्लीन करने के लिए यहाँ पर रियलमी के फ़ोन में एक फ़ोन मैनेजर का ऑप्शन आता है गाइस, देख सकते हैं ये वाला एप्लीकेशन, तो इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद देख सकते हैं क्लीन अप स्टोरेज का ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लीन का ऑप्शन आएगा, क्लीन पे क्लिक कर दीजिए। क्लीन पे क्लिक करते ही यहाँ पर जो आपका फ़ोन है वो थोड़ा क्लीन हो जाएगा और आपका heating problem भी सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्टिमाइज़ का ऑप्शन है, ऑप्टिमाइज़ पे भी क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आपका जो फ़ोन है वो थोड़ा क्लीन हो जाएगा। क्लीन होने के बाद आपका जो heating problem है वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने फ़ोन को क्लीन कर लीजिए, आपका heating problem सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को बैक आना है एकदम। बैक आने के बाद आप लोगों को जो है सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस का, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं गाइस एक ऑप्शन है सी ऑल 49 ऐप्स, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर क्या होगा गाइस आप लोगों का आने से, अगर आपके फ़ोन में जो है बैकग्राउंड में एप्लीकेशन फोर्सफुली रन हो रहे हैं, जैसे कि जो एप्लीकेशन है वो रनिंग दिखा रहा है यहाँ पर ऊपर में, जैसे कि हो गया आपका इंस्टाग्राम हैज़ बीन रनिंग, आपका जो अगर पबजी खेल रहे हो उसको हटा दिया है आप लोगों ने, नहीं खेलते तो फिर भी यहाँ पर पबजी वाज रनिंग दिखा रहा है, तो उन सबको जो है आप लोगों को स्टॉप करना है। तो स्टॉप करने के लिए जो भी एप्लीकेशन आप लोगों के फ़ोन में रन हो रहा है तो आप लोगों को उसको ढूंढ लेना है और उस पर ऐसे करके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं फोर स्टॉप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए। ऐसा करने से जो भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन हो रहा था वो यहाँ पर स्टॉप हो जाएगा और आपका जो heating problem है वो भी सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर, कर सकते हैं अगर आपका फ़ोन हीट हो रहा है तो अपने फ़ोन को एक बार पावर ऑफ करके ऑन कर सकते हो। ऐसा करने से भी आपका heating problem सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद अगर आपके फ़ोन में बैक कवर लगा है तो उसको भी निकाल सकते हो, क्योंकि गाइस बैक कवर लगाने से आपका जो हीट है वो बाहर नि-, निकालना, निकल नहीं जाता है गाइस, आपका कवर के अंदर ही जो है वो हीट रह जाता है। तो आप लोगों को कवर को निकाल लेना है और आपका जो भी हीट होगा वो बाहर निकल जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने realme c30 phone में heating problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।